सुमवार को इमाम संगचन की तरव से जिला उपयुक्त के साथ बैठक कर ये सहमती जयता आई थी कि 18 जगाहों पर नमाज की जाएगी विवादित जगाहों पर अब नमाज नहीं होगी लेकिन मंगलवार को मुसलिम संगचन के दूसरे धड़े ने इस बात का विरोध करते व कुछ मुसलिम संगचन के लोग आरेसेस के साथ साथ गाट करके बेवजा अपने निर्ने प्रिशाशन के सामने रख रहे हैं जिसे मुसलिम संगचन इतफाक नहीं रखते हैं गुरुगराम जिला उपयुक्त के दफतर पर आज सैकडो मुसलिम संगचन के लोगों ने इकठा होकर ग्यापन सूपा और नमाज के लिए फ्रिशाशन से मामली का समाधान निकालने की मांग की है मुसलिम संगचन के लोगों ने इस वात का विरोध भी किया है कि कल हिंदो संगचनों के साथ मिलकर कुछ मुसलिम समुदाय के लोगों ने इमाम संगचन के लेटर पैट पर एक सहमती जताई थी कि विवादित जगाह पर नमाज ना करके 18 जगाहों पर नमाज की जाएगी जिसमें 12 मस्जिद और 6 जगा किराय पर लेकर नमाज कराई जाएगी लेकिन अज मुस्लिम समाज के लोगों ने ग्यापन में ये कहा कि वह कुछ चुनिंदा लोगों ने बेवजा अपने साजनिक सहमती ने जताकर अपनी मरजी से पूरी मुस्लिम समुदाय के अधार पर इस मामले पर नेरने ले लिया जिसका गुरुगराम के मुस्लिम समुदाय की लोग विरोध कर रही है जब से कल से सुना है कि ये शडियंत्र रचा जा रहा है और इसमें हिंदू संगठन साथ में मुसलिम राष्ट्रियमंज जो की RSS की शाखा है ये समझ लें जब हम मुसल्मान राष्ट्रियमंज बोलते हैं ऐसा लगता है कि मुसल्मानों के कुछ नुमाइंदे हैं यह हम सब लोग जानते हैं कि यह RSS की शाखा है और मुसल्मान समुदाए उनसे इत्तिफाक नहीं रखता है यानि कि उनसे अगरी नहीं करता है जो उनका परपस है वो मुसल्मान के लितों के लिए वो मंच काम नहीं कर रहा है और वो एक दो चार ऐसे रिजवी घूम रहे हैं इन रिजवीओं को हम नहीं मानते और पूरी तरीके से नकारते हैं आप लोगों ने मैच फिक्सिंग कर दी हिंदू संगठन लेके आए मुसलिम राष्ट्यमंच को और बोला यह मुसल्मानों के समुदाए के रेप्रेजेंटेटिव्स हैं इनके नुमाइंदे हैं यह बिल का रोल ना रहे दोजार अठारा में 37 जगें चिनित हुई थी सीम मनोहरलाल खटर जी ने इस बात का भी जोर डाला है अलान किया हुआ है कि जो चिनित जगें हैं वहाँ पर नमास पढ़ने दिया जाए हमारी सिर्फ और सिर्फ यह मांग है कि आप इस शणियंत्र को कोई कि इसम की माननेता ना दें और आप देख लें कि आज इतने लोग हैं आज वरकिंग डे हैं अगर आज वीकेंड होता तो आप देखतें कि मुसल्मान समुदाई से कितने लोग आ सकते थे आप हमें इस मजबूर ना करें कि हमें प्रोटेस साइट खोलना पड़े और वहाँ प पर इल्जाम लगाया जाता है कि आप खुले में नमाज पढ़ते हैं खुले में हम नमाज खुद से नहीं पढ़ते हैं मजबूर कर दिये गए हैं क्योंकि हमें जमीन नहीं दी गई कि हम उस पे अपने मसाजित बना सकें आप हमें जमीन दे दीजे हमने अभी भी नवंबर में एक interview panel था administration का जिसमें हमने जमीन के लिए apply किया था 10% उसमें हमने जमा किया था उस land value का DC साब ने उसका recommendation letter भी लगाया था लेकिन उस panel ने reject कर दिया वो side इतना जादा यहां पर हला मचा हुआ है तीन चार महीनों से और सब को मालूम है कि हमारे पास जगा नहीं है फिर भी हमें जमीन नहीं दी जाती है तो मुसल्मान क्या करें मजबूर हो जाता है और क्या सड़क पर पढ़ड़ा है जो constitution है समविधान है वो हमारे मुल्क की backbone है ठीक है उसकी रक्षा के लिए प्रशासन भी है और शासन भी है जो यहां पर हो रहा है कि कोई भी आके कोई भी हो सही कह रहें आप लोग कि कोई भी आके बोल दे कि हमें यह है वो नहीं उनका काम है कि जो हमारा समविधान है उसकी रक्षा की जाए अनुसार हम काम करें हमारे मखब के अंदर यह बिलकुल ओबलिगेटरी यानि जरूरी है कि जुमा नमाज एक साथ खड़े होकर करें जो जूट भ्रम फेलाया गया गिया आप अपने घरों में पढ़ लें आप यहां पर यहां पर काफी तादाद में लोग आए हैं और उनको बताने आए हैं कि नमबर एक मुस्लिम राष्ट्रे मंच हमारी नुमाइंदगी नहीं करता है वो दो तीन लोग ले आते हैं अपने साथ उससे नहीं चलेगा हम बात यहां पर नहीं है वो यहां के हैं नहीं है वो दूसरी बात है बिल्कुल मुस्लिम राष्ट्रे मंच हमारी नुमाइंदगी नहीं करता है